हाय एवरीवन, तो आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे area vector के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है धीरज और आप देख रहे हैं PhysicswithDheeRaj। वैसे एरिया की बात करें तो एरिया का फॉर्मूला आपका क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। और बात करें एरिया के डायरेक्शन की तो आज तक हमने एरिया का कोई डायरेक्शन नहीं पढ़ा है। और बाकी स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज़ के थ्रू आपको ये पता है कि स्केलर क्वांटिटीज़ वो क्वांटिटीज़ होती हैं जिसमें केवल मैग्नीट्यूड होता है, और वेक्टर ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जिसमें डायरेक्शन तो होता है, मैग्नीट्यूड तो होता है, साथ साथ में डायरेक्शन भी होता है। तो एरिया को अगर हम उस तरीके से देखें तो एरिया तो हमें स्केलर क्वांटिटी नजर आ रही है। अब बात करें क्लास ट्वेल्थ physics में तो यहाँ पर area vector क्यों बोला गया, अब इसको समझते हैं। तो देखो physics में ना area vector को बनाने के लिए या एरिया को करने के लिए जो भी हम आगे को डेरिवेशन करेंगे, एरिया का एक डायरेक्शन माना जाएगा। तो physics में हम एरिया के यानी कि एरिया को वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। कैसे अभी समझेंगे। मान लो आपके पास क्या है, कोई एक सरफेस है, इस तरीके से आपने कंसिडर कर लिया कोई एक सरफेस है। तो इस सरफेस का area vector physics में क्या लिया जाता है, सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल लिया जाता है। और इसके डायरेक्शन को आप कैसे दिखाते हो, ए वेक्टर और एन कैप से दिखाते हो। और अगर हम इसको लिखने के लिए रिप्रेजेंट करें तो आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, A vector equals to A N cap करके रिप्रेजेंट कर सकते हो। कैसे, या आप ऐसा लिख सकते हो area vector equals to area vector equals to A vector upon N cap. अब अच्छा, यहां पर एन कैप क्या है, एन कैप है नॉर्मल, नॉर्मल टुवर्ड्स सरफेस, जो कि या यूनिट नॉर्मल भी बोल सकते हो, इसे हम क्या बोलते हैं, यूनिट नॉर्मल भी बोलते हैं। तो area vector physics के अंदर एक कॉन्सेप्ट माना गया है कि अगर हम किसी सरफेस का area vector निकालेंगे तो उसे सरफेस के परपेंडिकुलर ही मानेंगे और सरफेस के आउटवर्ड मानोगे। तो physics के अंदर हम बोलते हैं for any surface, for any surface area vector, area vector is always, is always taken in, taken outward normal, taken in, taken as outward normal. आप क्या बोल सकते हो, taken as outward normal, outward normal. Normal का मतलब परपेंडिकुलर, यानी कि परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। जैसे इमेजिन कि आपके पास कोई एक सरफेस है तो इस सरफेस का area vector क्या हो जाएगा, सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल, बाहर की तरफ को। पीछे वाले फेस से क्या हो जाएगा, उसके आउटवर्ड नॉर्मल, बाहर की तरफ को, यानी कि इस वाले फेस से इधर को और इस वाले फेस से इधर को। अब थोड़ा और डीपली जाते हैं, कैसे होगा। मान लो आपके पास कोई एक सरफेस, कोई एक कोऑर्डिनेट्स इस तरीके से दिया है, प्लेन दिया हुआ है आपको एक्स वाई और जेड। इस पे मैंने क्या रख दिया, एक एरिया रख दिया या एक यहाँ पर हमने एक स्क्वायर रखा, ये आपका P, ये आपका Q, ये आपका R और ये आपका S। इन दोनों के बीच का यानी कि P से S के बीच का स्क्वायर है, तो हमने डिस्टेंस मान ली A, ये भी डिस्टेंस मान ली A और ये भी डिस्टेंस मान ली A। अब यूजुअली एरिया को वेक्टर प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं, पर physics में हम हाइपोथेटिकली मानते हुए चल रहे हैं कि भैया ये वेक्टर क्वांटिटी होती है, कंसिडर करके चल रहे हैं। इसका कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि भैया यार आउटवर्ड नॉर्मली क्यों लेते हैं, इनवर्ड नॉर्मल क्यों नहीं लेते, ठीक है ना। जैसे जैसे हम टॉपिक को पढ़ेंगे आगे को आने वाले लेक्चर्स में आपको खुद ब खुद समझ में आने लग जाएगा। तो देखो यहाँ पर हमारा क्या होगा, एरिया है और एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, side cross side, side cross side. अगर मैं यहां पर एरिया को निकालूं तो कैसे निकाल सकता हूं, P S into S R या P Q into Q R, कुछ भी लिख लो, P Q into Q R. अगर आप इसको लिखोगे तो ए इंटू ए लिखोगे। और क्लास इलेवेंथ में अगर तुम्हें याद हो तो हमने क्या पढ़ा था, उसमें हमने देखा था, हालांकि मैंने तो लेक्चर नहीं डाला हुआ है पर आपको ज़रूर पता होगा, हम वहाँ पर पढ़ते थे जब कभी भी दो प्रोडक्ट के बीच में यानी कि क्रॉस प्रोडक्ट आए तो उस वो कैसी क्वांटिटी मानी जाती थी, क्रॉस प्रोडक्ट को हम बोलते थे वेक्टर क्वांटिटी और डॉट प्रोडक्ट को हम बोलते थे स्केलर क्वांटिटी। तो हम यहां पर से क्या बोल सकते हैं, area is area is area is vector quantity. तो इस अकॉर्डिंग हम मान सकते हैं कि एरिया हमारी कैसी क्वांटिटी है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो physics के अंदर ये माना जाता है। अब देखो आने वाले लेक्चर्स में आप क्या देखोगे, अलग अलग सरफेसेस देखोगे, अलग अलग फेस देखोगे, वहां पर कैसे डिसाइड करेंगे। मान के चलो आपके पास कोई एक ऐसे दे दिया, आड़ा तिरछा कुछ भी दे सकते हैं, तो वहां पर हम इस पूरे सरफेस के लिए तो एरिया नहीं निकाल सकते ना। देखो जैसे कोई एक कॉपी है, ये ये कॉपी है, इसका सरफेस ये है, तो इसका area vector सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल, याद रखना area vector हमेशा सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल लेते हो। टू डी सरफेस के लिए तो इनवर्ड भी लोगे आंसर आ जाता है, पर थ्री डी के लिए हमें आउटवर्ड नॉर्मल ही मानते हुए चलना पड़ता है, ठीक है। तो देखिए ये एक सरफेस है, तो सरफेस का area vector कहाँ की तरफ को होगा, बाहर की तरफ को, यानी कि आउटवर्ड नॉर्मल। बैक वाले सरफेस से बाहर की तरफ को ऐसे हो गया तो ऊपर की तरफ को ऐसे तो नीचे, तो area vector हमारा क्या हो जाएगा, आउटवर्ड नॉर्मल। यहां तो हमें बात क्लियर हो जाती है, पर प्रॉब्लम आती है जब ऐसा कोई सरफेस आ जाए। तो भैया ऐसे सरफेस में हम क्या करते हैं, ऐसे सरफेस पे हमें एक छोटा सा टुकड़ा करते हैं। अब तुम ही सोचो, इस सरफेस पे तो आपको बाहर से देखने में नजर में नहीं आ रही है ना स्ट्रेट लाइन, तो हम इनफाइनाइटली स्मॉल टुकड़ा करेंगे, छोटे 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 टुकड़े करेंगे और उसको दे देंगे डीए। बात करेंगे इसके डायरेक्शन की, तो सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल, जस्ट इमेजिन ऐसे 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 कोई एक क्या है सरफेस है, ठीक है ना। अब उस सरफेस में स्ट्रेट लाइन तो आपको दिख ही नहीं रही है, पर अगर मैं उसी सरफेस की इनफाइनाइटली स्मॉल कोई एक छोटी सी लेंथ ले लूं, छोटी सी लेंथ ले लूं, छोटी सी लेंथ ले लूं, तो उस लेंथ के लिए आपको पता है area vector क्या होगा, वो स्ट्रेट लाइन जैसी दिखेगी इनफाइनाइटली स्मॉल, उसका area vector सरफेस के परपेंडिकुलर। तो सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन कैसे दिखाओगे, एन कैप। तो हम उसको कैसे लिखते हैं, D A equals to Area vector आपका कितना हो जाएगा, डीए हो जाएगा, और यहाँ पर एन कैप लिख सकते हो, ठीक है ना। DA equals to DA vector N cap. N cap क्या होता है, यूनिट नॉर्मल होता है या यूनिट, अ, नॉर्मल टुवर्ड्स सरफेस भी आप बोल सकते हो, जो कि डायरेक्शन बताता है किसके, Area vector को। अब ऐसे ही सोचो यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट और कट कर दिया सरफेस का, इसका Area vector ऐसे आ जाएगा। यहाँ पर एक और छोटा सा कट करा तो इसका Area vector किधर आ जाएगा, ये इस छोटा सा एलिमेंट हमने कट कर दिया डीए, इसका Area vector क्या आ जाएगा, एन कैप ऐसे आ जाएगा। अब आती है भाई, ये तो हमारे चलो टू डी को ही सरफेस मिल जाएगा तो तब तो हो जाएगा, पर थ्री डी सरफेस होगा तो उसके लिए कैसे करेंगे। तो देखो थ्री डी सरफेस के लिए भी समझते हैं। मान के चलो आपके पास कोई एक क्यूब है, यूँ कुछ एक क्यूब है, अच्छा जी हमने क्यूब भी बना लिया। अब क्यूब से आपको बोलेंगे कि इसके सरफेस का Area vector निकालो, और आपको पता है area vector, area vector is always taken as outward normal towards the surface. Surface के आउटवर्ड नॉर्मल, बाहर का सरफेस बाहर की तरफ को, साइड का सरफेस इधर की, ऊपर का इधर को, इधर का इधर को, इधर का इधर को। नहीं आया ना समझ में, मुझे भी पता है। तो चलो अब क्यूब ही लेकर आते हैं और क्यूब से ही समझते हैं। ये क्यूब है, टोटल सिक्स फेसेस, बाहर का सरफेस आपको दिखाई दे रहा है, बाहर के सरफेस का डायरेक्शन कैसा होगा, सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल, बाहर को आया। ये सरफेस है, सरफेस का Area vector किधर की ओर को होगा, आउटवर्ड नॉर्मल, बाहर की तरफ को, नीचे की तरफ को। यानी कि जो ये नीचे वाला सरफेस दिख रहा है ना, ये यूँ यूँ, इस सरफेस का Area vector नीचे, इस सरफेस का Area vector जो बाहर का है आ-, आगे की तरफ को, आउटवर्ड, इस सरफेस का ऊपर वाले सरफेस का Area vector ऊपर की तरफ को, ये पीछे वाले सरफेस का Area vector पीछे की तरफ को, साइड का इधर, इसका इधर। तो थ्री डी के लिए हमारा Area vector मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गया होगा क्या होता है कि area vector is always taken as outward normal, ठीक है। और एक चीज को जरूर याद यहाँ रखना है, इन्वर्ट क्यों नहीं रखते, किस लिए नहीं रखते, ये बस एक चीज कंसिडर करी गई है physics में ताकि हम गॉस लॉ को क्या कर पाए, गॉस लॉ के अंदर जो भी हम वेक्टर्स वगैरह मानते हैं या जो भी आप एरिया मानोगे छोटे छोटे टुकड़े। अब देखो जैसे कोई एक स्फीयर है, जैसे इमेजिन कोई एक स्फीयर है, अब इस स्फीयर के लिए तो यार मैं पूरा स्फीयर का डायरेक्टली कैसे निकालूं Area vector, ठीक है ना। तो हम वहां पर Area vector नहीं निकाल पाते, तो हम क्या करते हैं, छोटा सा टुकड़ा करते हैं इनफाइनाइटली स्मॉल, क्योंकि आपको स्ट्रेट लाइन तो मिलेगी नहीं ना मेरे भाई, जब स्ट्रेट लाइन ही नहीं मिलेगी तो हम कैसे निकालेंगे। तो हम क्या करते हैं, एक छोटा सा हिस्सा कट करते हैं, एलिमेंट कट करते हैं डीए, और आप कैसे दिखाते हो एन कैप। हालांकि डेरिवेशन में जब हम दिखाएंगे एन कैप वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती है, केवल डीए दिखा के हो जाता है। पर आपको ये याद रखना है area vector is always taken as outward normal towards the surface, ठीक है ना। तो Area vector बहुत छोटा सा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, केवल इतना समझ लो कि Area vector को हम क्या लेते हैं, सरफेस के आउटवर्ड नॉर्मल लेते हैं। मैंने इस बात को इतने बार इसलिए बोला ताकि आपको ये दिमाग में बैठ जाए और ये रहे जब भी आप क्वेश्चन करोगे तो Area vector को डायरेक्टली आउटवर्ड नॉर्मल दिखाओ। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, take care and God bless you all.